Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai With GURU CHELA. So my dear BA Honours Political Science second semester students, आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है, क्योंकि आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करने जा रहे हैं आपके political theory concepts and debates के एग्जामिनेशन के लिए ऐसे 20 most important short notes जिनको आप अगर आंसर देने का प्रयास करते हैं तो डेफिनेटली आप जो हैं अपने एग्जामिनेशन में बेहतर तरीके से शॉर्ट नोट्स को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये ऐसे 20 शॉर्ट नोट्स हैं जिनको हमने आपके हर एक यूनिट के अंदर से रखा है। Basically past year question papers में जिस भी यूनिट में से जिस प्रकार के शॉर्ट नोट्स पूछे गए हैं वो सभी के सभी हमने इस वीडियो के अंदर शामिल किए हैं। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं उन सभी 20 शॉर्ट नोट्स को जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके political theory concepts and debates के एग्जामिनेशन के लिए। इस वीडियो के माध्यम से हम हिंदी एंड अंग्रेजी दोनों ही माध्यम में शॉर्ट नोट्स को बताने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आप हिंदी माध्यम के विद्यार्थी हैं तो आप लोगों के लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने जा रही है। सो आइए फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं आपकी political theory concept and debates की यूनिट वन, जो कि है फ्रीडम, जिसमें आपको Liberty यानी कि निगेटिव एंड पॉजिटिव Liberty को पढ़ना है, जिसमें आपको फ्रीडम, इमेंसिपेशन एंड स्वराज को पढ़ना है, जिसके अंदर डिबेट का जो कंसेप्ट है वो है free speech, expression and dissent. इस यूनिट में से किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स पूछे जा सकते हैं या फिर Past Year Question Papers में किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स पूछे गए हैं, आइए आपको बताते हैं। सो देखिए, इस यूनिट के अंदर से बेसिकली एक फुल लॉन्ग क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है। एंड अगर हम शॉर्ट नोट्स की बात करें तो देखिए, freedom as development, two concepts of liberty, freedom as emancipation, ये तीन शॉर्ट नोट्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर हम हिंदी में कहें, विकास के रूप में स्वतंत्रता, स्वतंत्रता की दो अवधारणाएं, मुक्ति के रूप में स्वतंत्रता, ये सभी के सभी टॉपिक्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके शॉर्ट नोट्स के लिए। अगर यूनिट वन के अंदर से शॉर्ट नोट्स को पूछा जाता है तो यही वो टॉपिक्स होंगे जिन पर शॉर्ट नोट्स पूछा जा सकता है। अगर हम बात करें स्वराज की, तो स्वराज पर भी बेसिकली एक शॉर्ट नोट जो है पूछा जा सकता है, लेकिन पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स में अभी तक शॉर्ट नोट्स जो है स्वराज के ऊपर नहीं पूछा गया है। आपको बता दें कि जो भी शॉर्ट नोट्स के हमें टॉपिक्स मिले हैं उनको हमने अपने Telegram चैनल में प्रोवाइड कराने का प्रयास किया है। आप वहां पर जाकर कुछ टॉपिक्स को चेक कर सकते हैं जिस पर हमने शॉर्ट नोट्स को वहां पर प्रेजेंट किया है।
Then next unit है यूनिट टू Equality, जिसमें आपको Equality ऑफ अपॉर्चुनिटी को पढ़ना है, Equality ऑफ आउटकम को पढ़ना है एंड दोनों ही टाइप्स की जो Equality है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें आपको इगैलिटेरियनिज्म पढ़ना है, इसका क्या बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड इनइक्वलिटीज़ को आपको कवर करना है, डिफरेंशियल ट्रीटमेंट जो है वो आपको कवर करना है। इसमें जो डिबेट का कंसेप्ट है वो है अफर्मेटिव एक्शन। अब देखिए आपको बताते हैं किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स इसके अंदर से पूछे जा सकते हैं and even past year question papers के अंदर पूछे गए हैं। अफर्मेटिव एक्शन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है आपके शॉर्ट नोट्स में पूछे जाने वाला। दूसरा जो इसमें टॉपिक है वो है कैपेबिलिटी अप्रोच टू Equality. अगर हम हिंदी में कहें सकारात्मक कार्यवाही, समानता के लिए क्षमता दृष्टिकोण, ये दो टॉपिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जिस पर शॉर्ट नोट्स जो है बेसिकली आपसे पूछा जा सकता है। आइए बात करते हैं आपकी यूनिट थर्ड जो कि है Justice यानी कि न्याय, जिसमें आपको न्याय को कवर करना है। आखिरकार क्या है Justice ये आपको कवर करना है। प्रोसीजरल एंड सब्सटेंटिव ये जो Justice है ये क्या है, दोनों के बीच क्या डिफरेंसेस हैं एंड जो रॉल्स की थ्योरी ऑफ Justice है वो क्या है एंड उसके क्या क्रिटिसिज्म है, ये सब आपको इसके अंदर कवर करना है। डिबेट का कंसेप्ट है इसके अंदर स्कोप ऑफ Justice, जिसमें आपको national justice and global justice, national versus global को आपको कवर करना है। आइए आपको बताते हैं किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स इसके अंदर से पूछे जा सकते हैं and even past year question papers के अंदर पूछे गए हैं। फर्स्ट है ग्लोबल Justice. कल एक स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि क्या ग्लोबल Justice पर भी जो क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है, तो डेफिनेटली जो ग्लोबल Justice है वो आपके शॉर्ट नोट्स के अंदर पूछा जा सकता है। सेकंड है John Rawls idea of global justice, debates on capital punishment या फिर आप कह सकते हैं death penalty, Nozick's entitlement theory and feminist perspective on justice. ये पांच के पांच टॉपिक्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके शॉर्ट नोट्स के लिए, जिसमें वैश्विक न्याय, जॉन रॉल्स का वैश्विक न्याय का विचार, पूंजी दंड पर वाद विवाद, नोजिक का पात्रता सिद्धांत एंड न्याय पर नारीवादी दृष्टिकोण। अगर इस यूनिट के अंदर से शॉर्ट नोट्स पूछा गया तो यही वो टॉपिक्स होंगे जिन पर शॉर्ट नोट्स जो है पूछा जाएगा। Then आइए अब बात करते हैं आपकी सेकंड लास्ट यूनिट जो कि है यूनिट फोर Rights, जिसमें आपको अधिकारों के बारे में पढ़ना है, जिसमें आपको पढ़ना है कि आखिरकार Rights होते क्या हैं, कितने तरीके के Rights होते हैं, नेचुरल Rights किन्हें कहते हैं, मॉरल Rights किन्हें कहते हैं, लीगल Rights किन्हें कहते हैं, Rights एंड ऑब्लिगेशंस क्या हैं, दोनों के बीच क्या डिफरेंसेस हैं, दोनों के बीच क्या रिलेशन है, ये सब आपको इसके अंदर कवर करना है। इसमें डिबेट का कंसेप्ट जो है वो है ह्यूमन Rights, यूनिवर्सलिज्म और कल्चरल रिलेटिविज्म। आइए आपको बताते हैं किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स इसके अंदर से पूछे जा सकते हैं and even past year question papers के अंदर पूछे गए हैं।
फर्स्ट है नेचुरल Rights. आखिरकार क्या होते हैं नेचुरल Rights, ये इसके अंदर पूछा गया है। Rights of a girl child, three generations of rights, human rights, rights and obligation, human rights and cultural relativism. ये तमाम वो टॉपिक्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके शॉर्ट नोट्स के हिसाब से। अगर हम हिंदी माध्यम में कहें तो प्राकृतिक अधिकार, बालिका के अधिकार, अधिकारों की तीन पीढ़ियां, मानव अधिकार, अधिकार और दायित्व, मानव अधिकार और सांस्कृतिक सापेक्षवाद। इन पर बेसिकली शॉर्ट नोट्स जो हैं Past Year Question Papers में हमें देखने को मिले हैं एंड इन्हीं में से इस बार भी प-, जो शॉर्ट नोट है वो पूछा जा सकता है। सो फाइनली अब बात करते हैं आपकी लास्ट यूनिट जो कि है यूनिट 5 Democracy, जिसके अंदर आपको पढ़ना है कि आखिरकार Democracy होती क्या है, क्या आइडिया है Democracy का, क्या कंसेप्ट है Democracy का, किस प्रकार ये जो है आइडिया है या फिर प्रैक्टिस है, ये सब आपको कवर करना है। लिबरल Democracy क्या है, क्या उसके क्रिटिसिज्म है, मल्टीकल्चरलिज्म क्या है एंड टॉलरेशन क्या है, डिबेट का कंसेप्ट जो है रिप्रेजेंटेशन वर्सेस पार्टिसिपेशन है। आइए आपको बताते हैं किस प्रकार के शॉर्ट नोट्स यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। फर्स्ट है सिविल डिसोबीडियंस, दूसरा है पार्टिसिपेशन एंड रिप्रेजेंटेशन जो कि डिबेट के कंसेप्ट के अंदर से पूछा गया है, idea of political obligation to state. ये तीन टॉपिक्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जिस पर आपसे शॉर्ट नोट जो है पूछा, पूछा जा सकता है, जिसमें सविनय अवज्ञा, भागीदारी और प्रतिनिधित्व, राज्य के लिए राजनीतिक दायित्व का विचार। अब देखिए ये जो लास्ट का शॉर्ट नोट है वो है आपकी यूनिट 1 के अंदर से जो पूछा जा सकता है कि relation between equality and liberty, equality and liberty के बीच क्या इंटरलिंक्ड है, क्या रिलेशन है, इस पर भी शॉर्ट नोट जो है पूछा जा सकता है। सो, ये सभी के सभी शॉर्ट नोट्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी को आंसर देने का जरूर प्रयास करें। जो भी हमें टॉपिक्स मिले हैं उनका हमने लिंक जो है Telegram चैनल में प्रोवाइड कराने का प्रयास किया है, आप वहां पर जाकर सभी के सभी लिंक्स को जो है चेक कर सकते हैं एंड देख सकते हैं कुछ टॉपिक्स पर जो हमने शॉर्ट नोट्स आपको सेंड किए हैं। So dear students, I hope कि आपने इसके पहले की वीडियो को भी देखा है जिसमें हमने आपको ऐसे 4 क्वेश्चंस के बारे में बताया है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताइएगा जब आपका एग्जामिनेशन हो जाए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको अपने क्वेश्चन पेपर के अंदर देखने को मिले, कौन-कौन से शॉर्ट नोट्स जो हैं आपको अपने क्वेश्चन पेपर के अंदर देखने को मिले। एंड आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है कि अपना क्वेश्चन पेपर जो है हमारी मेल आईडी padhaiwithguruchela@gmail.com पर जरूर सेंड करने का प्रयास करें। So dear students, that's all for today. I just hope you understand each and everything very well. अगर आपके कुछ भी क्वेरीज हैं, कुछ भी आपके डाउट्स हैं, तो आप via, via YouTube comment box section के में जो, जो कमेंट बॉक्स सेक्शन है उसमें सेंड कर सकते हैं। हम पूरा ट्राई करेंगे आपकी कमेंट्स का रिप्लाई करने का।
अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करते हुए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, किसी भी प्रकार का इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। सो, इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो वाकई पसंद आई है, वाकई आपकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई है, तो प्लीज़ वीडियो को अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें एंड अपने फ्रेंड्स को बताएं कि इस वीडियो को देखें एंड इन सभी शॉर्ट नोट्स को एंड उन 4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जरूर कर कर जाएं अगर आपने बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की है इस पेपर के लिए। So dear all, thank you for watching this video and good wishes for your examination.